हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स ये है शाम का मेरा छः बजे का व्लॉग। तो ये आ, वो आपको पता ही है सुबह का व्लॉग मैंने डाला था तो उसमें तो आपको सारा कुछ आ, सा आ, वो पता ही है आपको भी दीदी नहीं आई थी तो वो पोचे बर्तन वगैरह सारा काम कर कर पाँच बजे मैं पोछे पोछे लगा कर फ्री हुई थी। और देखिए बिल्कुल आधा का घंटा आराम करा तो इतने में आ, क्या हुआ कि हस्बैंड भी आज जल्दी आ गए। तो इन्होंने जल्दी आने का रीज़न ये हुआ कि इन्होंने तंदूर से तंदूर इन्होंने मंगवाया कल। तो चूल्हे की रोटियाँ इनको इतनी ज़्यादा अच्छी लगी तो कहने लगे भी आपा तंदूर भी मंगवाते हैं। वैसे तो फ्रेंड्स हमें तंदूर की रोटियाँ मैंने कभी नहीं लगाई और कभी ट्राई भी नहीं किया, पर फिर ये ले आए तो फिर मना भी नहीं किया गया। तो बस इतना कल चूल्हे की रोटियाँ खाकर इतना चाव चढ़ा हुआ था एक बार सबको ही। और वैसे तो फ्रेंड्स होती हैं, अच्छी हैं चूल्हे की, तंदूर की, पर आजकल वही है ना, टाइमिंग कहाँ है, टाइम किसके पास है? काम ही अपने इतने स्पीड में और इतने ज़्यादा हो रहे हैं कि पहले तो होते थे ना कि लोग फ्री होते थे, बैठे रहते थे, आराम से रोटियाँ बनती रहती हैं, रोटी खाई आराम से कपड़े धुलते रहते हैं। आजकल यूँ होता है कि मशीन लगा दी तो मशीन लगाने के बाद हम फटाफट से दस काम और कर लेते हैं। तो बस फ्रेंड्स, उसके लिए मैंने बस तंदूर की रोटियाँ लगानी है तो मैंने मिस्सा आटा गूंदा है और ये चटनियाँ बनाऊँगी मैं। एक इन्होंने कहा है छोक लगा कर चटनी बनाऊँगी, टमाटर, प्याज, लहसुन वगैरह काट कर, और दूसरी कच्ची लाल चटनी बनाऊँगी जिसको कि बिना छोक के बनाऊँगी। तो तो जी तंदूर में प्याज वाली रोटियाँ प्याज और मेथी की लगाकर बनाएँगे, कोशिश करेंगे। कोशिश तो है ना हर काम में कोशिश करनी चाहिए। तो आ, आती नहीं है मुझे भी, इनको भी नहीं, पर यूँ होता है मन भी हाँ कुछ करें। तो कोई बात नहीं, कोशिश करेंगे, दो चार बार सीख जाएँगे धीरे धीरे। तो इस तरह देखिए जी दोनों चटनियाँ बना ली है, एक छोक वाली एक बिना छोक वाली, और मक्खन भी निकाल लिया और इतना काम हो चुका, आटा वगैरह गूंद लिया। और ये हस्बैंड मेरे लग गए तंदूर को तपाने, मतलब उसको लकड़ियाँ लुकड़ियाँ डालकर अच्छा सा गर्म कर लेंगे। और मेरे को ना हाथ पे तो फिर ये वेलनी नहीं आती, जैसे हाथ से तंदूर में वेल कर पानी लगाकर ऐसे लगाते होते हैं। तो मैंने क्या करा, जैसे चूल्हे पे बनाई थी चकले वेलन से, बस मैंने किचन में ही वेल वेल कर इधर ला ला कर दे रही थी। तो कुछ शुरू शुरू में इन्होंने लगाई और फिर एक दो मैंने भी ट्राई की।
और एक बार तो हाथ सा ऐसे जल रहा था। सच में बताऊँ मैं आपको, बिल्कुल भी नहीं पहले कभी ट्राई किया। मम्मी तो कई बार बनाते होते थे, बस वो डांट देते थे कि तुम्हारे बस की नहीं, बच्चे हो, हाथ हूथ जल जाएँगे। तो बस वही है ना फ्रेंड्स, हस्बैंड ले आए तो मना नहीं किया गया। तो हमें भी टाइम तो खैर नहीं, बच्चे और ये सुबह सुबह जाते हैं तो इतना स्लो काम हम कहाँ इस पे, पर कोई बात नहीं, संडे को आ, सारे फ्री होते हैं, इनकी भी छुट्टी होती है, तो संडे को देख लिया करेंगे अभी तंदूर की जो भी बनानी होगी। तो एक बार तो ये मुझे डांटने लग गए <laughs> एक बार तो दो रोटियाँ तो बिल्कुल ही जल चुकी थी और फिर धीरे धीरे बाद में सारी रोटियाँ अच्छे से बन गई। तो बस ये एक बार तो इनका भी मूड सा ऑफ़ हो गया कि बताओ ये इतना कुछ कर लिया कि रोटियाँ लगाएगा कौन। और फिर बाद में ना बस ऐसे ही चिमटा लेकर कोशिश करी तो बिल्कुल अच्छी रोटियाँ बनी। तो फ़र्स्ट एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा फ्रेंड्स। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ आ, मेरे फ्रेंड्स के साथ शेयर किया जाए। तो एक बार तो उसको चूल्हे को साइड में रख दिया था तो बस चूल्हे के शौक, चूल्हे की रोटियों के शौक़ से ही बस तंदूर का शौक़ हो गया। तो ये देखिए बच्चे भी पास में ही बैठ गए, कहते मम्मी यहीं गरम गरम खाते रहेंगे। तो बस इन्होंने चटाई सी बिछाई और बच्चे मेरे पास ही बैठ गए। तो बस बच्चे खा रहे थे और मैं और मेरे हस्बैंड दोनों लगा रहे थे। फ्रेंड्स ये है ना, बिल्कुल अनजान बंदा हो एकदम तो एक जने की तो बस की नहीं होती बिल्कुल ही। तो थोड़ा सा तो बस फ़ोन कर कर मम्मा से पूछा कि तंदूर वगैरह कैसे कितना का टाइम लेगा तपने वगैरह में भी थोड़ा गर्म होने में, तो उन्होंने बताया। तो और कुछ इनको थोड़ा सा हस्बैंड को भी पता ही था, जैसे हम देख ही लेते हैं ढाबों ढूबों पे लगाते करते हुए, तो हाँ थोड़ा सा मन होता है भी हाँ हम भी कुछ इस तरह करें। तो बस फ्रेंड्स ये घी लगा लगा कर इसमें चपाती बॉक्स में रख रहे थे और बच्चे साथ के साथ बैठे खाई जा रहे थे। तो जी इस तरह बस हमने चलो बस मस्तियाँ करते करते खाना बनाया और सबने मिलकर ऐसे बस बैठकर यहीं पे ही खाने लग गए। ये बच्चों ने खा लिया था तो मैं इनको भी बोलने लगी कि आप भी गर्मा गर्म साथ के साथ खा लो। <clears throat> तो बस मक्खन चटनियाँ वगैरह साथ बाहर ही ले आए थे फ्रेंड्स। तो ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है देखने में। और ये ज़्यादा थोड़ा सा ये होता है ना, थोड़ा सा हिसाब सा पता लग जाता है, जैसे तंदूर की थोड़ी सी मोटी रोटियाँ होती हैं तो हम जैसे गैस पे बनाते हैं तो वो थोड़ी सी पतली होती है। तो एक दो रोटी तो ना जैसे वेल के लाई तो वो ऐसे गिरने लग गई। तो फिर मैंने ऐसे सोचा कि थोड़ी सी मोटी कर कर देखती हूँ।
तो मोटी करी है तो अच्छे से। तो फ्रेंड्स ये इतनी हैवी होती है, मुझे बस ज़्यादा नहीं, दो ही खाई जाती है, बद से बद तीन बस। तो बस ये बच्चे भी खा रहे थे और इसके पापा भी खाने लग गए और बस लास्ट वाली मेरी बची थी। तो फिर बस मैंने भी यहीं पे बैठ के हाथ पे ली और ऐसे खाना खाने लग गई। तो बस फ्रेंड्स मिलकर ऐसे हमने तंदूर की <laughs> रोटियाँ बनाई और बस ये इनको तो इतना चाव चढ़ गया तंदूर का कि आज मैं तंदूर लेके आ रहा हूँ। पहले तो मैसेज पे मैसेज करने लग गए, उसकी पिक भेजने लग गए और मैं ना पोचा पोचा मार कर फ्री हुई थी और फिर मैंने सोचा चलो भाई अब है पतिदेव की फरमाइश तो अब जब है तो चलो लगेंगे साथ ये भी। तो ये भी काम अच्छा हुआ, इन्होंने तंदूर को अच्छे से लकड़ियाँ लुकड़ियाँ तो काफ़ी पड़ी हुई हैं और कुछ ये कह रहे थे कल मैं मंगवाऊँगा और छोटे छोटे पीसेस, तो भी चलो रोज़ का रूटीन में टाइम नहीं होता तो संडे के संडे खाने में कोई हर्ज नहीं फ्रेंड्स, बाहर का खाने से तो अच्छा है, चलो सारी फैमिली अपना मिलजुल कर ये हमारा देसी खाना है, मक्खन चटनी और अच्छा लगता है। तो जी ये अंदर चले गए, सारे खाने खुने का काम सारा निबट चुका था और मैंने इधर बाहर से थोड़ा सा सेट किया। और वैसे तो मैं रात को झाड़ू नहीं लगाती होती, पर ये यहाँ पे ज़्यादा ही हो गया था कुछ, तो फिर मैंने सोचा साफ़ सुथरा थोड़ा सा यहाँ से किया जाए झाड़ू लगाकर, क्योंकि फ्रेंड्स अंदर भी ना पैर काफ़ी मतलब तो बस मैंने झाड़ू लगानी यहाँ से शुरू कर दी और फिर अंदर की सेल्फ सुल्फ साफ़ की। खिलारा तो फ्रेंड्स एक बार पूरा खिलरता ही है, पर चलो टाइम भी अपनी एक तो गैस पे फटाफट बन जाती हैं, पर उस पर टाइम भी थोड़ा वध लगा। तो चलो मैं भी फ्री थी, क्या करना था, सारा काम करके बैठी थी, बस आटा गूंदा और दोनों चटनियाँ बनाई और अब ये बस फ्रेंड्स गैस को साफ़ करूँगी। और ऐसे करते करते मेरे को आठ साढ़े आठ हो चुके हैं और घंटा डेढ़ घंटा खाने में लग गया था। तो बस मैंने एक बार सारी झाड़ू लगा दी, अंदर भी किचन में भी काफ़ी कूड़ा आ गया था और बच्चों के ये ट्यूशन आने के बाद बाद में ही इतना कूड़ा कूड़ा खिंड जाता है। तो एक बार मेरे को यूँ था, चल जब सुबह उठते हैं तो हमें रात का अगर साफ़ किया होता है तो सुबह सुबह साफ़ सुथरा मिलता है किचन सेल्फ वगैरह। तो ये देखिए कितना काफ़ी कूड़ा था, तो बस मेरे से रहा नहीं गया। मैं जैसे बाहर झाड़ू लगा रही थी तो फिर मैंने अंदर भी सारे झाड़ू लगाई दी, तो एक साइड में कूड़ा सा इकट्ठा कर कर डाल दिया। और बस फ्रेंड्स ये कुछ काम ना यूँ होते थे फटाफट, मशीन भी शाम को लगी हुई थी तो वो भी मैंने कपड़े वपड़े सुखाए और इस तरह बस सारा काम मेरा रात को ही मैंने अपनी कोशिश है, क्योंकि सुबह दस ग्यारह बजे तक तो धूप नहीं होती और ना फिर एक बार तो मैं उठकर नहा नू लेती हूँ, पर थोड़ा सा काम करने को थोड़ा सा लेट मन करता है। हमारा भी होता है कि फ़ोन फ़ोन लेकर बैठ जाते हैं या कुछ और। तो इसीलिए बस कोशिश होती है मेरी रात को ज़्यादा ही काम निबेड़ने की। तो इस तरह बस मैं अंदर से झाड़ू लगाती लगाती इधर बाहर आ चुकी हूँ और इधर भी जब बैठे थे यहाँ तो जो भी जितना कूड़ा था सारा मैंने इकट्ठा कर दिया। तो बस फ्रेंड्स, कल चूल्हा आया और आज ये तंदूर तो इनको भी बस मैंने ढक ढुक कर मैं रात को रख दूँगी क्योंकि बारिश वगैरह का कई बार पता नहीं होता या धुंध वगैरह तो होती है। वैसे तो मौसम दो चार दिन से काफ़ी मौसम में फ़र्क है और काफ़ी हमारी लोहड़ी के बाद ठंड थोड़ी सी दूर हो चुकी है। आजकल धूप सुबह ही आ जाती है और ये देखिए बस झाड़ू लगाकर मैंने इस पर दूध रख दिया था और एक बार बड़ी लाइटें वगैरह ऑफ़ कर दी थी और दूध हमारा बन जाएगा काढ़नी वाला सा, इसमें काफ़ी वो थे अभी तो फिर मैंने दूध ढककर इस पर रख दिया। तो बस इधर आ गई फ्रेंड्स मैं रूम में और इधर बस मैं कपड़े कुपड़े बिछाने लग गई बिस्तर वगैरह और ये दीवान निकाला और बस ये एक्स्ट्रा रजाइयाँ रजुइयाँ थी जो एक दो बार रखी थी और ये गद्दा बाहर रखा है वो भी इधर अंदर मैंने बिछा दिया और एक्स्ट्रा ये कपड़े कुपड़े जो उतारे थे दिन में वो भी मैंने सारे तय तू लगा दिए। तो रात को तो ज़्यादा होता है काम, पर यूँ होता है ना थोड़ा एनर्जी सी में होते हैं, काम कुम करते हैं तो यूँ होता है मेरे को भी सारा काम है ना निबेड़ के फिर ही बस मैं लेटूँगी। तो ऐसे मेरे को फ्रेंड्स दस ग्यारह बज ही जाते हैं, क्योंकि सुबह बस ऐसे ठंड में बच्चे बुच्चे लेट उठते हैं और तो ये बस तीनों बैठे फ़ोन फ़ोन देख रहे थे और मैं अपनी मशीन मेरी लगी हुई थी और इधर बस मैं सारा कुछ सेट सुट करने लगी और चदरें चुदरें झाड़ कर बच्चे उधर रूम में चले गए थे और कपड़ों की तह लगा दी थी और कपड़े मैं इधर अलमीरा में मैंने रख दिए थे बच्चों के और हस्बैंड के। तो सारे बच, मैंने कपड़े अच्छे से सारे तय कर कर लगा दिए। एक बार रैक से सारे सूखे हुए कपड़े उतार दिए थे और इतने में मेरे वो कपड़े भी धुल जाएँगे तो वो भी मैं रात को रैक अपना अंदर ले आई हूँ और बस रैक पे वो भी लगा दूँगी। और इधर से ये मंजी हो जाएगी खाली और ये गद्दा ले गई हूँ मैं अंदर। तो बस फ्रेंड्स ये आ, करने के बाद बस कपड़े सुखाऊँगी और दूध दाद का होगा और बच्चा वीर बड़े वाला पढ़ रहा है और ये छोटे वाला और इसके पापा फ़ोन फ़ोन अपना देख रहे हैं। तो ये ड्राइंग रूम में बैठा है अपना, इसका काम था ट्यूशन वगैरह का। और इधर आ गई बाहर में तो ये दूध देख रही थी और ये देखिए बाहर से बिल्कुल अंधेरा हो रहा है, बस मौसम साफ़ है, थोड़ा सा धुंध वगैरह नहीं है। लोहड़ी के बाद वाकई में काफ़ी फ़र्क पड़ा है। तो इधर बस फ्रेंड्स अब मैं तो फ्रेंड्स अब फाइनली लास्ट काम मेरा रह चुका कपड़ों का। और ये कपड़े भी मेरे मैंने मशीन में से काट लिए हैं तो वो बस मैं इधर मंजी पे और रैक पे एक बार डाल देती हूँ। सुबह जब अच्छी सी धूप आएगी, जब इनको मैं बाहर निकाल दूँगी। तो फ्रेंड्स कपड़े रोज़ की रोज़ ही बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और सूखते भी बहुत औखे हैं। चलो हफ्ता दस दिन की बात है, फिर तो मौसम में कुछ फ़र्क पड़ेगा। और इधर ही मैंने बस मंजी पे और रैक पे सारे फैला दिए एक बार। तो ये सारे मेरे काम अभी रात को ही मैंने अपने फिनिश कर लिए और अब डालूँगी मैं बच्चों का दूध, क्योंकि रोटी खिलाए हुए घंटा डेढ़ घंटा हो गया फ्रेंड्स और साढ़े नौ होने वाले हैं और ये बस दूँगी मैं बच्चों को दूध।
तो friends okay good night. I hope आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगा हो। तो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.